दोस्तों आपने तो देखा होगा समी का प्लांट हरी घर में उपलब धर आता है क्योंकि आक्सीजन देने बाला प्लांट है और इसका पूजा भी बहुत मानता हो के साथ किया जाता है लेकिन इसका कटिंग लगाने का विद्री बताएंगे आप पूरा वीडियो अन तक किए का अगर मेरे वीडियो पर पहली बारा है तो जरूर सब्सक्राइब करते क्योंकि सब्सक्राइब का पैसा नहीं लगता है और ऐसे भी सब्सक्राइब नहीं करते हैं और कैसे समी का कटिंग करना चाहिए ये मेरे से नीचे से निकला हुआ समी का कटिंग है और इसमें कटिंग था मतलब छोड़ा चोटा बनाया हुआ कटिंग लाए थे मैंने 10 रुपे में और उसे ही लगा दिया था और वह वी कटिंग मैंने ले लिया हूँ देखिए कितना अच्छा कटिंग है आपको इसके लिए आब सकता होगी रूटिंग हर्मोन की और यह बला कटिंग की और आपको आब सकता होगी कोई नाइफ की अच्छी वाली और यह गलास की आब सकता होगी फीपी गलास जो होता है और इसे नाइफ को अच्छी तरह से डिस्ट्रेलाज कर दे मैं ऐसे ही लगा दिया हूँ क्योंकि मेरा नाइफ उतना गंदर नहीं रहता है और इसका सारा कटिंग कर दे अच्छी तरह से जितना अच्छी हो उतना ही अच्छी तरह से कटिंग अच्छा ले ले और पूरा कटिंग एकदाम उपर तक साफ कर दे और दो तीन कटिंग ले ले और दो तीन गलास में आप लगा दीजेगा जैसे मैं बताऊंगा और उसमें क्या-क्या द मैं पीन कर दूंगा आप वह भी वीडियो देख सकते हैं कैसे क्यार करना चाहिए और मेरा उसमें है आज पानी उसमें दे दिया था क्योंकि बहुत सुखने लगा था 15 दिन पर हम पानी दे देते हैं अपने प्लांट को इसे 45 डिगरी एंगिल पर काटिये वह पैतारीस डिग बहुत अच्छा है और 2024 तक उसका इस्पारी डेट है ऐसे आप देखिए इसका अच्छी तरह से साफ कर दे इसमें बहुत ज्यादा काटा होता है काटा से बचा कि आप जो भी हो उपर से नीचे तक काटा हटा दे काटा जैसे ही आप हटा लीजेगा उसके बाद इसे अच् मी बहुत अच्छा है और यह बादा भी कर सकते हैं अगर नहीं तो आपको प्तेफिश और कोई भी हार्मोन नहीं तो यह डो में घरते जैले डिकत नहीं जाता है और झाल श्क में चमर्णिक्प होता है यह देखिए मिलाया हुआ य말 लागता है यह अनुत रोड़ पूरा बावला मतलब इसके अंदर नहीं जाना चाहिए और देखिए मैं मिटी जो लिया हूँ वह एक बर्मिंग कंपोस्ट बाला लिया हूँ इसमें पर्मिंग कंपोस्ट इसमें छेद नीचे हो जाना चाहिए क्योंकि छेदा जीतना रहेगा उससे पानी निकलने का जो भी बहुत अच्छा सरवाइब कर जाता है मेरा कटिंग आपको जैसा अपको जैसा इसमें तीनो में से जो अच्चा लगे वह एजसा अब कrange सकते हैं मदर ये किंगव लगाने के लिए पूरा बहुत ज्यादा रहता है और यह देख़िए कैसे कटिंग लगा दिया मतलब युटर नदर तक किया हूं दो थीन रेफनों अंदर तक कर दिया हूं और उपर मैं ऐसे ही लगा दिया और देखिए बावल जैसे ही बंद वह ऐसे ही बावल कर दीजेगा बंद नहीं तो खराब हो जाएगा आपका प्लंग और देखिए इसे अच्छी तर से रख दीजिए उसके बाद इसमें थोरा सा पानी देने की अवार सकता होगी अगर मिट्टी पूरा भर दे मतलब जो वह सर्वाइब कर जाए नहीं तो खराब हो जाने का ज्यादा चांस रहता है और आप ऐसे ही पूरा बंद कर दे और पूरा बावल मतलब बंद कर दे मैं तो ऐसे ही कर देता हूं और इसे धूप में नहीं रखना होगा इसे मतलब आपको छाओं में ही रखना होगा नहीं तो ध इतना पानी हो सके उतना पानी दे दिजिए इस पर अगर अब जा अप्टेट जरूर आएगा क्योंकि पार्ट्टू जरूर मैं लाँगा इसे ढख दीजिए कोई चीज से और अच्छी तरह से ढखे इसे ठाया में रख दें